नमस्कार दोस्तों, Target High में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों ICMR के द्वारा एक और भर्ती विज्ञापन आ चुका है। इसमें बात करें पोस्ट की तो LAB TECHNICIAN, साथ में डाटा एंट्री ऑपरेटर एवं अन्य कई पोस्ट के लिए दोस्तों ये भर्ती विज्ञापन जारी हो चुका है और इसमें भारत के सभी स्टेट के कैंडिडेट अप्लाई कर पाएंगे। ऑल इंडिया लेवल का दोस्तों ये भर्ती विज्ञापन है, ऑल स्टेट के कैंडिडेट अप्लाई कर पाएंगे इसमें। तो दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब कर लें और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करें। साथ में दोस्तों आप Telegram channel और Whatsapp Channel को भी ज्वाइन कर सकते हैं, वहां से आपको ये नोटिफिकेशन का पीडीएफ और एप्लीकेशन फॉर्मेट मिल जाएगा। आपको इसमें ऑफलाइन के माध्यम से आवेदन करना होगा। तो दोनों के लिंक दोस्तों आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे, वहाँ से आप ज्वाइन हो पाएंगे। तो दोस्तों चलिए बढ़ते हैं इन्फॉर्मेशन की ओर। देख सकते हैं दोस्तों भर्ती विज्ञापन ICMR National Institute of Traditional Medicine Belagavi से ये भर्ती विज्ञापन जारी हुआ है, कर्नाटका से, और भारत के सभी स्टेट के कैंडिडेट इसमें आवेदन करने के लिए एलिजिबल रहेंगे। हम बात कर लेते हैं पोस्ट की, तो साइंटिस्ट बी के लिए है। इसमें आपसे एमबीबीएस या बीडीएस आपके पास कंप्लीट होना चाहिए, या फिर आपके पास सेम फील्ड में दोस्तों डिग्री या डिप्लोमा है और एक्सपीरियंस है तो भी आप इसमें आवेदन कर पाएंगे। आपकी सैलरी 56,000 प्लस आपको एचआरए दिया जाएगा। 35 ईयर्स इसमें एज लिमिट दिया गया है। और हम बात कर लेते हैं रिसर्च असिस्टेंट के लिए, तो नंबर ऑफ पोस्ट एक शामिल है। क्वालिफिकेशन में दोस्तों आपके पास एमएससी इन माइक्रोबायोलॉजी या फिर वायरोलॉजी या जेनेटिक या मॉलिक्यूलर बायोलॉजी बायोटेक्नोलॉजी के साथ आपके पास ये एमएससी का डिग्री होगा तो आप इसमें आवेदन कर पाएंगे। 35,000 आपको फिक्स सैलरी दी जाएगी। 30 इयर्स इसमें एज लिमिट दिया गया है। साथ में दोस्तों सभी पोस्ट के लिए आपको एज रिलैक्सेशन भी दिया जाएगा अकॉर्डिंग ICMR। नेक्स्ट हम बात कर लेते हैं लेबोरेटरी TECHNICIAN के लिए। फोर्थ नंबर पे आप देख सकते हैं नंबर ऑफ पोस्ट दो शामिल है। आपके पास क्वालिफिकेशन में दोस्तों बीएससी या 12th पास होना चाहिए with medical laboratory technology diploma होना चाहिए दोस्तों आपके पास 12th पास या बीएससी आपके पास कंप्लीट है और डिप्लोमा है सेम फील्ड में मेडिकल लेबोरेटरी का, DMLT कंप्लीट है दोस्तों, तो आप इस पोस्ट के लिए एलिजिबल रहेंगे। और ट्वेंटी थाउजेंड रुपये आपको सैलरी दी जाएगी, प्लस आपको इसमें एचआरए भी दिया जाएगा और थर्टी इयर्स आपको इसमें एज लिमिट दिया गया है। नेक्स्ट पोस्ट की बात करें डाटा एंट्री ऑपरेटर के लिए नंबर ऑफ पोस्ट एक शामिल है। ग्रेजुएट डिग्री आपके पास कंप्लीट होना चाहिए सेम फील्ड में और आपको नॉलेज होना ज़रूरी है। डाटा एंट्री वर्क में आपका ये नॉलेज होना चाहिए। ट्वेंटी थाउजेंड फिक्स सैलरी रहेगी आपकी और ट्वेंटी एट ईयर्स आपको इसमें एज लिमिट दिया गया है। नेक्स्ट जो पोस्ट है दोस्तों इस भर्ती विज्ञापन का और लास्ट ये पोस्ट है मल्टीटास्किंग स्टाफ जनरल के लिए एक पोस्ट है। इसमें आपके पास हाई स्कूल या अदर कोई क्वालिफिकेशन होना चाहिए रिलेटेड और वन या टू इयर्स का आपके पास एक्सपीरियंस होना चाहिए सेम फील्ड में वर्किंग इन क्लिनिकल लेबोरेटरी में अगर आपके पास एक्सपीरियंस है तो भी आप इसमें आवेदन कर पाएंगे। अठारह हज़ार रुपये फिक्स आपको सैलरी दी जाएगी। ट्वेंटी फाइव थाउजेंड आपको इसमें, सॉरी ट्वेंटी फाइव ईयर इसमें आपको एज लिमिट दिया जा रहा है। दोस्तों इसमें हम बात कर लेते हैं अप्लाई करने के लिए। तो अप्लाई आपको ऑफलाइन के माध्यम से करना होगा। आपको इसमें बताया जा रहा है इंटरेस्टेड एलिजिबल कैंडिडेट में walk in for skill test interview at ICMR। दोस्तों आपका इसमें सिलेक्शन स्किल टेस्ट या इंटरव्यू के माध्यम से होगा। आपको डायरेक्टली इंटरव्यू में शामिल होना होगा और आपको एड्रेस भी बताया जा रहा है ICMR National Institute of Traditional Medicine Nehru Nagar Belagavi में दोस्तों आपका ये इंटरव्यू होगा। ये आपका एड्रेस है और आपको क्या-क्या लेके जाना है और टाइमिंग क्या है ये भी देख लेते हैं। तो देख सकते हैं इसमें आपको बताया गया है along with duly filled prescribe format application, self attested copy of original document and supporting educational qualification and desired experience for the verification. दोस्तों आपको फोटोकॉपी सभी डॉक्यूमेंट के लेके जाना होगा, साथ में आपको ओरिजिनल डॉक्यूमेंट भी लेके जाना होगा फॉर वेरिफिकेशन। वहाँ पे आपका सबसे पहले वेरिफिकेशन किया जाएगा, इसके बाद आपका वहाँ पे इंटरव्यू या स्किल टेस्ट होगा। और देख सकते हैं आपको डेट बताया जा रहा है साइंटिस्ट बी और डाटा एंट्री ऑपरेटर, साथ में मल्टीटास्किंग स्टाफ का जो इंटरव्यू या स्किल टेस्ट है तीस दस दो हज़ार तेईस को होगा। तीस अक्टूबर को सुबह नौ बजे आपको साढ़े नौ बजे वहाँ पे रिपोर्टिंग करना होगा। और दोस्तों साइंटिस्ट भी नॉन मेडिकल वालों का और रिसर्च असिस्टेंट साथ में LAB TECHNICIAN का इंटरव्यू या स्किल टेस्ट इकतीस दस दो हज़ार तेईस इकतीस अक्टूबर को सुबह साढ़े नौ बजे से आपका वहाँ पे स्किल टेस्ट या इंटरव्यू स्टार्ट हो जाएगा। और आपको अपने एप्लीकेशन फॉर्मेट के साथ जाना होगा। एप्लीकेशन फॉर्मेट आपको इसी पीडीएफ पे मिल जाएगा। दोस्तों ये आपका एप्लीकेशन फॉर्मेट है, इसको आप हमारे Telegram channel से डाउनलोड कर पाएंगे। और आपको अपने निर्धारित समय पे वहाँ पे रिपोर्टिंग करना होगा। डायरेक्टली आपका इंटरव्यू के बेसिस पे ही वहाँ पे सिलेक्शन होगा। और ये भर्ती विज्ञापन दोस्तों प्रोजेक्ट बेसिस पे जारी हुआ है, आपको इस पे कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पे पोस्टिंग दी जाएगी। और जानकारी अच्छी लगी हो दोस्तों तो लाइक ज़रूर करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब कर लें। Thank you so much.